Hello guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। गाइस आज की इस वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ हदीस मुबारक। तो चलिए शुरू करते हैं गाइस। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़कर फरमाया, अल्लाह की कसम ए मुआज़, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और इसी मोहब्बत की वजह से मैं तुमको वसीयत करता हूँ कि हर नमाज के बाद ये पढ़ना कभी ना भूलना, अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिका। यानी ए अल्लाह, मुझे अपने ज़िक्र की और शुक्र की और अच्छी तरह इबादत की तौफीक तौफीक दे। और यह मेरे तो गाइस, तो ये है अगली हदीस। हज़रत आसमा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मुझसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुमको ऐसी दुआ ना बता दूं जिसको तुम मुसीबत और परेशानी के वक्त पढ़ो, और वह ये है, अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, यानी अल्लाह मेरा रब है और मैं उसके साथ किसी को शरीक नहीं करूँगी। और ये सोर्स इसका यह है, सुनना सुनाए सुनाने अबू दाऊद। तो गाइज़ ये हदीस मुबारक है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मुझे कोई दुआ बताएं जिसको मैं नमाज में पढ़ूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआए मसूरा पढ़ने के लिए बताया। सही बुखारी 834, सही मुस्लिम 2705।
तो गाइस अगली हदीस मुबारक है हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, मुनाफिक की तीन अलामत या पहचान है। नंबर वन, झूठ बोले, और नंबर दो, वादा खिलाफ़ी करे, और नंबर तीन, अमानत में ख़यानत करे। सही बुखारी थर्टी थ्री एंड सही मुस्लिम फिफ्टी एट। तो गाइज़ ये है कुछ हदीस मुबारक जो आपसे मैंने डिस्कस की हैं। तो गाइज़ इसमें अगर कोई गलती और कुछ भी हो तो आप कमेंट्स में भी बता सकते हैं, और हमें अल्लाह ताला कहने से, सुनने से अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।